सो गाइस आज हम लोग जानेंगे best setting for C S rank. अब देखो वैसे तो गेम के अंदर काफ़ी सारे setting है, बट यहाँ पे कुछ setting ऐसे होते हैं जो कि स्पेशल सी एस के लिए ही बनाया गया है। तो आज हम लोग ऐसे ही दस setting के बारे में जानेंगे। सबसे पहले तो गाइस यहाँ पे बता दूँ कि अगर गेम खेलते टाइम आपका फ़ोन लैग या फिर हीट होता है तो आपको क्या करना है, आपको जाना है डिस्प्ले पे एंड यहाँ पे सिंपल सा आपको जो है स्मूथ पे रख के गेम को खेलना है। इसमें थोड़ा सा क्वालिटी आपको ख़राब मिलेगा एंड यहाँ पे क्या होगा कि एनिमी का इमोट वगैरह आपको नहीं दिखेगा, मतलब कि दो तीन प्रॉब्लम होता है, लेकिन आपका जो गेम प्ले है वो काफ़ी सही चलेगा। अगर आपके पास एक अच्छा खासा फ़ोन नहीं है तो आप सिंपल सा स्मूथ पे ही खेलो। इसके अलावा कैसे यहाँ पे एक setting आपको और मिलता है हाई एफ पी एस का, आपको इस setting को भी नॉर्मल पे कर देना है अगर आपका फ़ोन लैग वगैरह करता है तो। वहीं अगर आपके पास एक अच्छा फ़ोन है तो मैं आपको बोलूँगा कि आप लोग इस setting को हाई करो, ये जो है आपके गेम प्ले में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। इस यहाँ पे जो दूसरा setting है वो बहुत ही काम का setting है। अब कई बार आपके साथ भी होता है कि सीएस के अंदर आप जो है गलती से लेके आ जाते हो फुल मैप का स्किल, फुल मैप का करेक्टर, एंड ये प्रॉब्लम सबके साथ होता है। बट गाइस यहाँ पे देखो मैं आपको बता रहा हूँ एक setting जिसके बाद ये प्रॉब्लम आपको कभी नहीं होगा। यहाँ पे आपको जाना है करेक्टर वाले ऑप्शन पे। अब गाइस यहाँ पे देखो हम लोगों को पांच ऑप्शन मिलता है, तो मैं आपको बोलूँगा आप लोग दो मोड सीएस और फुल मैप का करेक्टर जो है बाय डिफॉल्ट सेट कर दो। जैसे यहाँ पे देखो ये जो स्किल है वो है मेरा सीएस का, एंड यहाँ पे देखो पेन वाले पे क्लिक करके आप लोग उसका नेम भी दे सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने सीएस दे रखा है, ठीक है। अब क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सीएस डिफॉल्ट जो होता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक कर रखा है। एंड दूसरा वाला जो ऑप्शन है ये है मेरा फुल मैप का, मतलब कि बी आर का, एंड इस पर देखो यहाँ पे मैंने बी आर डिफॉल्ट पे क्लिक कर रखा है, कुछ इस तरीके से मैंने सेट कर रखा है। अब इसका फ़ायदा क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे देखो अभी जो है मैंने सी एस सेट कर रखा है, तो यहाँ पे देखो ये सारे स्किल है मेरा सी एस का। अब यहाँ पे जैसे ही मैं मोड चेंज करता हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ फुल मैप, तो देखो यहाँ पे खुद ब खुद जो मेरा कैरेक्टर है एंड जो स्किल वगैरह है वो चेंज हो चुका है। यहाँ पे गैस ये जो setting है काफ़ी काम का setting है। इससे क्या हुआ कि बार बार आपको जो है स्किल को चेंज करने की जरूरत नहीं है, आप बस एक बार ये काम कर लो, फिर जो है डिफ़ॉल्ट अपने आप खुद ब खुद जो कैरेक्टर है जैसे ही मोड चेंज होगा आपका स्किल वगैरह खुद ब खुद चेंज हो जाएगा, आपको बार बार चेंज करना नहीं पड़ेगा।
Thank you.
इस यहाँ पे जो हमारा अगला setting है इसके लिए आपको आना है कंट्रोल पे एंड गाइस यहाँ पे देखो आपको setting मिलेगा ग्रेनेड स्लॉट का। आपको क्या करना है, इसको डबल स्लॉट पे कर देना है। इससे होगा क्या कि आपके ग्लोबल और ग्रेनेड का दोनों का आपको अलग अलग बटन कुछ इस तरीके से मिल जाएगा, जिससे कि आप लोग ग्लोबल और ग्रेनेड को अच्छे से यूज़ कर पाओगे। कई बार आपके साथ होता है कि आप लगाना चाहते हो ग्लोबल लेकिन हाथ में आ जाता है ग्रेनेड, तो इस वाली बटन का यूज़ करोगे तो वो प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ ही गाइस यहाँ पे आपको दो setting और मिलता है, global smart throw and permanent global button का, आपको इन दोनों setting को ऑफ कर लेना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे जो हमारा अगला प्रो setting है उसके लिए आपको जाना है ऑटो पिकअप पे एंड सबसे पहले तो यहाँ पे जितने भी setting है आपको सबको ऑन कर लेना है। एंड इसके बाद फिर गाइस देखो यहाँ पे क्लिक करना है सीएस के लिए, आपको ऊपर कॉर्नर पे यहाँ पे क्लिक कर देना है।
एंड यहाँ पे आप लोग ये सेट कर सकते हो कि कहीं पे लूट पड़ा हुआ है, अगर आप लोग किसी के लूट बॉक्स को लूटने जाते हो तो आपका जो कैरेक्टर है सबसे पहले क्या उठाएगा। जैसे यहाँ पे मैंने सेट कर रखा है वेपन्स को, तो कहीं भी लूट होगा अगर मैं वहाँ पे जाऊँगा तो मेरा कैरेक्टर सबसे पहले गन्स को खुद ब खुद उठा लेगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले वेपन को सेट कर देना है, फिर सेट कर देना है आपको आर्मर को, फिर ग्रेनेड वगैरह को आप सेट कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, इसको अच्छे तरीके से आप लोग सेट कर लेना, ठीक है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
यहाँ पे देखो आपको आना है साउंड पे एंड यहाँ पे एक setting मिलेगा आपको करेक्टर वॉइस का। आपको क्या करना है, इस वाली setting को ऑफ करके रख लेना है। जी हाँ गाइस, यहाँ पे अगर आप लोग इसको ऑन करोगे तो क्या होगा कि राउंड जैसे स्टार्ट होता है उस टाइम पे हमारा जो कैरेक्टर है वो कुछ बोलता है एंड कई बार जो है गेम के बीच में भी वो अपने लैंग्वेज में कुछ बोलता है, मतलब कि कैरेक्टर का वॉइस, जो कि कई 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 बार गैस हम लोगों को ख़राब भी लगता है। इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि इस setting को आपको ऑफ करके रख लेना है। अब गैस यहाँ पे जो हमारा अगला setting है ये आपको लास्ट में देखने को मिलेगा एक्टिव इन Device बैकग्राउंड का। आपको क्या करना है, इस वाली setting को ऑन करके रख लेना है। इससे क्या होगा कि कई बार आप लोग देखो अगर गेम के बीच से भी आप लोग गेम के अंदर बीच में अगर मिनिमाइज़ करते हो कुछ इस तरीके से, तो भी जो आपके टीममेट का आवाज़ होगा वो आपको आएगा बैकग्राउंड पे, जिससे कि आपको हेल्प होगा। कई बार होता होगा कि आपके गेम में कोई यूट्यूबर आ गया तो गेम के बीच में ही आप लोग जाके यूट्यूब पे सर्च करते हो उसके चैनल का नेम वगैरह, तो वैसे टाइम पे टीममेट का आवाज़ वगैरह नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे setting को ऑन करोगे तो बैकग्राउंड से बैकग्राउंड पे जो है आपके टीममेट का आवाज़ आपको सुनाई पड़ेगा। काफ़ी अच्छी setting है, आपको इसको ऑन करके रखना है। यहाँ पे देखो एक फीचर जो है वो हम लोगों को गेम के अंदर ही मिलता है सीएस में, बट इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है। कई बार आपके साथ भी होता होगा कि आपको पता नहीं चल पाता है कि सामने के एनिमी में कितने बंदे नॉक हो चुके हैं, कितना जिंदा है। ये चीज़ आप सही तरीके से समझ नहीं पाते हो, खास करके जब आपका टीममेट माइक ऑफ करके हो या फिर रैंडम के साथ खेल रहे हो। आपके साथ भी होता होगा कि आपको लगता है कि सामने बस एक ही बंदा जिंदा है, लेकिन जब लेने जाते हो फाइट तो भाई वहाँ पे दो दो बंदे होते हैं। तो देखो यहाँ पे देखो ऊपर में आपको ये जो आठ बॉक्स दिखता है ना, इससे आप लोग पता कर सकते हो ये जो चार बॉक्स है ये आपके टीम का है एंड इस साइड राइट साइड पे जो चार बॉक्स होता है ये एनिमी का है। अब अगर कोई बॉक्स यहाँ पे खाली है तो इसका मतलब कि सामने का बंदा जो है वो नॉक है। अगर एक बॉक्स खाली है तो समझो एक बंदा नॉक है, दो बॉक्स खाली है तो दो ब-, दो बंदे जो है नॉक है। एंड अगर वो पूरा बॉक्स हट चुका है, ब्लैक हो चुका है, इसका मतलब कि सामने का बंदा जो है वो पूरा फिनिश क्लियर हो चुका है। तो इस चीज़ से जो है आप लोग खुद पता कर सकते हो कि सामने का कितना बंदा जिंदा है, कितना नॉक हो चुका है एंड कितना जो है अलाइव है, वो आप लोग खुद से चेक कर सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में पता था। यहाँ पे जो हमारा अगला प्रो setting है, इसके लिए आपको जाना है वाइब्रेशन पे एंड इसके बारे में गैस मैंने आपको पहले भी बता रखा है, ये काफ़ी तगड़ा setting है, चाहे आप लोग सी एस खेलो या फिर बी आर, दोनों के लिए काफ़ी तगड़ी चीज़ है। अब यहाँ पे देखो क्या करना है, सबसे पहले setting को आपको ऑन करना है एंड यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, foot step and gun shots का।
आपको इन दोनों setting को ऑन कर देना है। इससे होगा क्या कि जैसे ही आपके आसपास एनिमी आएगा तो आपका जो फ़ोन है वो वाइब्रेट करेगा, जिससे कि आप लोग अलर्ट हो जाओगे कि हाँ आपके पास एनिमी आ रहा है, उससे फाइट लेने के लिए रेडी हो जाओगे। कई बार आपके साथ होता है कि आपके पीछे से एनिमी आ गया एंड आपको पता ही नहीं चलता, वो आके मार देता है। लेकिन इस setting की वजह से जैसे ही वो आपके आसपास आएगा आपको पता चल जाएगा कि आपके पास एनिमी आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा कैसे यहाँ पे देखो आपको जाना है डिस्प्ले पे एंड सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा गन शॉट्स अलर्ट का, आपको इस वाली setting को ऑन कर देना है। इससे होगा क्या कि आपके आसपास जैसे ही एनिमी फायरिंग करेगा, सीएस के अंदर तो एनिमी पास में ही होता है, तो जैसे ही वो फायरिंग करेगा आपको इस तरीके का जो है एक सैम्बल बनेगा, आइकन बन जाएगा। और मज़े की बात तो ये है कि अगर एनिमी राइट साइड की ओर करा तो ये वाला जो आइकन है वो राइट साइड बनेगा, लेफ्ट साइड की ओर से फायरिंग करा तो लेफ्ट साइड की ओर बनेगा, जिससे कि आप लोगों को एनिमी का लोकेशन पता चल जाएगा कि आखिर एनिमी जो है कौन से साइड पे है, किधर जो है फाइट हो रहा है, ठीक है। अब गैस यहाँ पे लास्ट में गैस मैं आपको बता दूँ अपनी सेंसिटिविटी setting, जो कि गैस काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब देखो वैसे तो गैस सेंसिटिविटी जो है सारे फ़ोन का अलग अलग होता है, बट गैस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरी सेंसिटिविटी, मेरा जो फ़ोन है वो करीब एट जी बी रैम का है, बट आपका फ़ोन के अकॉर्डिंग जो है आपको अपनी सेंसिटिविटी को सेट करना है। क्योंकि कैसे यहाँ पे देखो जैसे आईफोन अगर इनके पास है तो उनके लिए सौ सेंसिटिविटी ही बहुत है, ठीक है। खास करके कैसे यहाँ पे देखो जैसे पीसी हो गया जिनके पास, तो पीसी में नॉर्मल हम लोग जो है दस बीस सेंसिटिविटी ही रखते हैं, वही बहुत होता है। बट अगर आपको ये जानना है कि आपके फ़ोन के लिए अच्छी सेंसिटिविटी कौन सी होगी, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है जो कि आपको लेफ्ट साइड पर दिख रहा होगा, आप क्लिक करके उसको जाके देख सकते हो। ओके, तो I hope कि कैसे ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो।